सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। न्यूमेरिकल नंबर है 6.10 NCERT Physics class 12। ठीक, आर्डर अपने हिसाब से आप समझ लीजिएगा। Physics NCERT class 12 numerical, numerical NCERT physics class 12, मतलब वही निकल रहा है। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए, एकदम से पढ़ के फुल स्टॉप तक ना पहुंचिए, पढ़ना स्टार्ट करिए, जो गिवन है नोट करिए, आंसर अपने आप मिल जाएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है? अ जेट प्लेन है is travelling west at the speed of 1800 kilometre per hour. यानी आपको पहले तो स्पीड दी है, डायरेक्शन के बारे में बाद में बात करेंगे। 1800 किलोमीटर पर आवर आप जानते हैं, इसको फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करने पर ये मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट हो जाता है। आप कहेंगे तो बहुत पुराने, पुरानी विधि है, हम तो भूल गए। कोई बात नहीं, भूल जाइए। किलोमीटर ऊपर दिया है तो ऊपर 1000 से मल्टीप्लाई किया है और नीचे आर दिया है तो नीचे सिक्सटीन टू सिक्सटी करोगे, सेकेंड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये 18 से काटोगे तो अठारह एक कम अठारह हो जाएगा। तो यानी इसकी स्पीड दी है 500 मीटर पर सेकेंड और इसकी जो डायरेक्शन है वो वेस्ट डायरेक्शन में चल रहा है। अब इससे क्या फ़ायदा होगा वो बात की बात हम करेंगे। What is the voltage difference developed between its wings 25 metre long. इसके जो विंग्स हैं, एरोप्लेन के जो विंग्स होते हैं, उनकी लंबाई दी है 25 मीटर और उनके विंग्स बीच में एक वोल्टेज डेवलप होगा, इसको आप इंड्यूस्ड ईएमएफ कह सकते हैं, वो आपको निकालना है, वो बाद में बात करेंगे। अब आप कहेंगे सब कुछ बाद में ही बात करेंगे तो देखा जाएगा। What is the voltage difference if the earth's magnetic field at the location is five into ten power minus four tesla. यानी किसी जगह अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है, जिसको कि बीई लिख सकते हैं, केवल बी भी लिख सकते हैं, और अर्थ के लिए हम ई का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप बी लिख दो कोई अगर कंफ्यूज हो। अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड जो है वो दिया है five into ten power minus four tesla, five into ten power minus four tesla, ये अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है। और डिप एंगल जिसको कि डेल्टा से रिप्रेजेंट करते हैं वो दिया है 30 डिग्री। ठीक है, अब देखिए लफड़ा क्या है। जब कोई भी चीज मैग्नेटिक फील्ड में चलती है, कोई रॉड चलती है, कुछ भी चले, तो मैग्नेटिक लाइंस को पास वो क्रॉस करती है, यानी मैग्नेटिक फ्लक्स को उसमें चेंज होता है। अगर हम दौड़े, मान लिया हम मैग्नेटिक फील्ड में दौड़ें, तो यानी कि हमारे शरीर से जो मैग्नेटिक फील्ड पास हो रहा है उसमें चेंज होगा, और उसकी वजह से हमारे पैर और सर के बीच में एक पोटेंशियल डिफरेंस डेवलप होगा, और जिसका फॉर्मूला आपने पढ़ा था इंड्यूस्ड ईएमएफ बीवीएल, बवाल, ये आपको पढ़ाया गया है। मोशनल ईएमएफ भी कहते हैं इसको।
तो अब प्रॉब्लम ये उठती है कि कौन सा मैग्नेटिक फील्ड वो क्रॉस कर रहा है, ये लफड़ा है, जरा सावधान। देखिए ये ईस्ट वेस्ट है और ये नॉर्थ साउथ है, ठीक है, यानी हमारी उंगली आपकी तरफ, मतलब आंख में लगेगा नहीं, चिंता न करिए, नॉर्थ की तरफ है, ठीक है। अब देखो अगर हम ऐसे चलना शुरू करें ना, अगर ये मैग्नेटिक फील्ड है नॉर्थ साउथ और आप ऐसे चलना शुरू करिए तो आप इनके बीच से होकर के निकल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। यानी यार नॉर्थ साउथ में चल रहे हैं, ये हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड होता है और नॉर्थ साउथ में ही आप चल रहे हैं, तो आप मैग्नेटिक फील्ड को कट नहीं करेंगे। नहीं समझे? जरा समझिएगा, जैसे पेड़ खड़े हुए हैं और आप खड़े खड़े चलना शुरू करिए तो पेड़ के बगल से ऐसे ऐसे निकलते निकल जाएंगे, आपको पेड़ से पेड़ काटने की जरूरत नहीं है। ये पेड़ खड़े हुए हैं ऐसे और आप इनके बीच से निकलना चाहते हैं, ऐसे निकल जाओ, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ऐसे चलना चाहेंगे तो आपको इसे कट करना पड़ेगा, है ना। अच्छा, यानी नॉर्थ साउथ में अगर हम चलेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक होता है वर्टिकल मैग्नेटिक फील्ड, अगर हम नॉर्थ साउथ में चलेंगे ऐसे तो ये वाला मैग्नेटिक फील्ड हम कट नहीं करेंगे, लेकिन ऐसे अगर ये, ये वाला जो मैग्नेटिक फील्ड है ना खड़ा खड़ा, इसको तो कट करेंगे ना। एक वर्टिकल मैग्नेटिक फील्ड है और एक हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड है। अब ये वर्टिकल मैग्नेटिक फील्ड है और अगर हॉरिजॉन्टली हम चल रहे हैं तो इसको कट करेंगे ना। अब देखिए विंग्स का लफड़ा क्या है, जो आपका एरोप्लेन है ये है नॉर्थ साउथ, मैं ऐसे बना रहा हूं, और ये है ईस्ट वेस्ट, ईस्ट वेस्ट ऐसे बना देता हूं उल्टा। तो आपकी विंग्स नॉर्थ साउथ में है ना, नहीं समझे? जब एरोप्लेन चल रहा है ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में, वेस्ट डायरेक्शन में चल रहा है, ये वेस्ट मान लिया है, तो हमारा विंग्स किधर है, हमारे मतलब एरोप्लेन के नॉर्थ साउथ में है। तो नॉर्थ साउथ में होने की वजह से जो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन का मैग्नेटिक फील्ड है हॉरिजॉन्टल वाला, उसको विंग्स कट नहीं करेंगे क्योंकि ये डायरेक्शन है वो ऐसे बीच से निकल जाएंगे विंग्स, लेकिन जो वर्टिकल कंपोनेंट है उसको कट करेंगे, ठीक है। तो यानी कि जब ये मैग्नेटिक फील्ड कट करेगा ये एरोप्लेन का विंग्स, तो कौन सा कट करेगा, vertical component of magnetic field. Actually आपका मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है और ये वर्टिकल कंपोनेंट है, ये वर्टिकल कंपोनेंट है, ये डेल्टा है। तो आपके एरोप्लेन के विंग्स इस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में है, तो इसलिए इस वाली लाइन को कट नहीं करेंगे, वो इस वाली लाइन से मान लेते हैं कि ऐसे बीच से निकल जाएगा, लेकिन ये वाली लाइन को कट करेंगे क्योंकि प्लेन ऐसे जा रहा है और ये वाली लाइन ऐसे है। तो यानी कि जो विंग्स होंगे जो एरोप्लेन के, वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में होंगे और वो वर्टिकल कंपोनेंट को कट करेंगे। तो आप लिखेंगे wings of aeroplane, wings of aeroplane, aeroplane cuts vertical component of magnetic field. समझ में बात आ गई होगी। Cuts Vertical component, vertical component, component of magnetic field. अब निकाला जाए तो वर्टिकल कंपोनेंट का फार्मूला होगा B cos B sine delta. B बोले तो बी और साइन डेल्टा बोले तो 30 डिग्री। तो बी की वैल्यू है five into ten power minus four और साइन थर्टी के वन बाई टू, यानी कि five by two into ten power minus four tesla इस मैग्नेटिक फील्ड को विंग्स कट करेगी। फिर समझिएगा, हम खड़े हुए हैं, ये वर्टिकल कंपोनेंट है, बहुत सारे लोग, आप लाइन से खड़े हो जाए ऐसे ही, ठीक है, ऐसे लाइन से खड़े हो जाओ, और एरोप्लेन का विंग्स ऐसे आके, ये आप लोग खड़े हुए हैं, एरोप्लेन का विंग्स ऐसे आके टकराएगा तो ये आप जो खड़े हैं ना वर्टिकल कंपोनेंट, इसको कट करेगा। समझ में आई बात? और अगर आप ऐसे हो जाइए इस तरीके से, इस तरीके से बांस लगा दीजिए नॉर्थ साउथ में, तो उसके बीच से एरोप्लेन का विंग्स निकल जाएगा। एक ये बांस लगा हुआ है, एक ये बांस लगा है, ये हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड, ये हॉरिजॉन्टल मैग्नेटिक फील्ड, इसके बीच गैप है और ये विंग है और विंग इसके बीच से निकल जाएगा, यानी कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को वो कट नहीं करेगा। ठीक है, तो ये मैग्नेटिक फील्ड हो गया। तो जब हम इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालेंगे, इंड्यूस्ड ईएमएफ, तो उसको हम ई से करते हैं। बवाल हमने पढ़ाया था, बा बी बोले तो वर्टिकल कंपोनेंट, वी बोले तो वेलोसिटी और एल बोले तो जो उसकी लंबाई है, रख दीजिए। ये कैपिटल वी वर्टिकल के लिए इंडिकेट किया जा रहा है सफिक्स में जो है। तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई, five by two into ten power minus four, small V है फाइव हंड्रेड और लेंथ है ट्वेंटी फाइव। अब इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा, अपने आप वैल्यू जो आनी होगी, इसको रब कर दें। ठीक है, कितनी वैल्यू आएगी, ये पाँच से काट दो तो पाँच दूनी दस, पच्चीस, दो सौ पचास आएगा, पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस एक जीरो इंटू पाँच into ten power minus four, तो ये मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो आएगा, पचम पच्चीस का पाँच आता है दो, पाँच दूनी दस दो बारह, और पाँच छः का तीस एक इकतीस और एक जीरो नहीं, नहीं आएगा, ठीक है, into ten power minus four. जब इसको ऑपरेट करोगे तो three point one two five volt, देखिए आंसर ये आ रहा है three point one two, very good. समझ बात आ गई होगी, फिर से समझ लीजिएगा इस कंसेप्ट को। देखिए ये है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड डायरेक्शन ये है ऐसे। क्यों? आप कभी ग्लोब देखिए, ये आपकी अर्थ है, ये आपका जो है प्लेटफॉर्म है हॉरिजॉन्टल, और अर्थ ऐसे घूमती है ना, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे निकलता है और ऐसे घूमता है ऐसे। तो ऐसे मैग्नेटिक फील्ड जब घूमा है ना, तो ये डायरेक्शन जो दी है ये बी दी है, जो हॉरिजॉन्टल से डेल्टा एंगल बनाती है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये मैग्नेटिक फील्ड है अर्थ का, जो हॉरिजॉन्टल से डेल्टा बनाता है। ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और ये वर्टिकल कंपोनेंट। तो जब हमारा जो प्लेन है जो कि वेस्ट डायरेक्शन में चल रहा है, तो जब वेस्ट में चलेगा तो सिंपल सी बात उसके विंग्स किधर होंगे, नॉर्थ साउथ में। तो नॉर्थ साउथ में विंग्स होंगे तो नॉर्थ साउथ में जो मैग्नेटिक फील्ड होगा हॉरिजॉन्टल, उसको कट नहीं करेगा। एक ये मैग्नेटिक फील्ड की लाइन है और एक ये मैग्नेटिक फील्ड की लाइन है, एक ये मैग्नेटिक फील्ड की लाइन है, एक ये है, ऐसे वैसे प्लेन निकल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर ऐसे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी वर्टिकल तो इनको कट करेगा, ठीक है। तो ये कंसेप्ट होता है। हाँ, अगर ये नॉर्थ साउथ में होता और प्लेन ऊपर से ऐसे नीचे उतर रहा होता, किधर, ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में, तो ऐसे कट करता हुआ नीचे निकलता, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर 6.10 है, समझ में आ गया होगा मेरे हिसाब से। Okay, thank you.